हिंद प्यारे बच्चों, स्वागत है आपका भारतवर्ष Classes में। तो प्यारे बच्चों, कल कक्षा बारहवीं का 9 सितंबर 2023 को भूगोल का Weekly Test लिया जाएगा। तो बच्चों, इसमें हम मोस्ट इम्पोर्टेंट क्वेश्चन करेंगे। बच्चों, यह क्वेश्चन वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, यूनिक क्वेश्चन आप सभी के लिए मैं छाट कर लाया हूँ। तो प्यारे बच्चों, इसमें कुल 16 प्रश्न हैं। आप सभी को इसमें चेक करना है कि आप कितने तैयार हो Weekly Test के लिए। तो पहला प्रश्न आप सभी से है, ब्राजील में कॉफ़ी के बगान को क्या कहा जाता है? विकल्प दे रखा है मिल्पा, फेजेंडा, लदांग या इनमें से कोई नहीं। बताइए बच्चा, आप सभी को इस सप्ताह प्राथमिक क्रियाएं, द्वितीय क्रियाएं, परिवहन एवं संचार, ये तीनों टॉपिक को अच्छे से पढ़ना है बच्चा, और इसी से आपके प्रश्न बनेंगे। तो बताइए इसमें से क्या इसका सही उत्तर होगा? इसका सही उत्तर होगा बच्चों फेजेंडा। उसे हम लोग फेजेंडा कहते हैं। ब्राजील में कॉफ़ी के बगान को क्या कहते हैं? फेजेंडा कहते हैं। दूसरा प्रश्न है, रबड़ का सबसे बड़ा निर्यातक देश कौन है? पहला विकल्प यहाँ पे दे रखा है रूस, दूसरा दे रखा है अमेरिका, तीसरा दे रखा है थाईलैंड और चौथा दे रखा है मलेशिया। क्या होगा सही उत्तर इसका? तो बच्चों यहाँ पे सही उत्तर होगा सी, थाईलैंड। सबसे बड़ा उत्पाद निर्यातक देश कौन सा है? थाईलैंड है। प्रश्न संख्या तीन को देखते हैं। तीसरा दे रखा है, इनमें से क्या कृषि से संबंधित नहीं है? मत्स्य पालन, पशुचारण, खनन या विनिर्माण। तो बच्चा पशुचालन, मत्स्य पालन, खनन ये तीनों कृषि से संबंधित हैं, लेकिन विनिर्माण ये द्वितीय क्रियाएं से संबंधित हैं, ये कृषि से संबंधित नहीं है। कृषि का अर्थ क्या हुआ? मत्स्य पालन, पशुचारण, है ना, फसल उत्पादन, ये सभी कृषि के अंतर्गत, कृषि यानी प्राथमिक क्रियाएं के अंतर्गत ही आती है, जबकि विनिर्माण द्वितीय क्रियाएं के अंतर्गत आता है। प्यारे बच्चों, आप सभी भारतवर्ष Classes पर नए हैं तो प्लीज़ बच्चा सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा और भारत इस वीडियो को जल्दी से लाइक कीजिए। किस फसल की खेती में बुआई में कम तापमान चाहिए? तो प्यारे बच्चों, आप सभी जानते हो कि जितने भी रबी की फसल होती है वे सभी को बुनने के समय कम तापमान चाहिए, यानी वे सभी ठंड के ऋतु में बोई जाती है। तो यहाँ पे बताइए इनमें से कौन सी रबी की फसल है? आप सभी जानते हो कि जो गेहूं है वो रबी की फसल है और इसे बोने के समय कम तापमान चाहिए। मैंने आप सभी को इसके पहले मॉडल सेट वन प्रोवाइड किया, उसमें आप सभी को मैंने रबी की फसल, खरीफ की फसल को अच्छे से बताया है। तो प्यारे बच्चों, आपने उस वीडियो को नहीं देखा है तो प्लीज़ बच्चा उस वीडियो को ज़रूर देखिए, उसमें भी वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बताया गया है।
निम्नलिखित में से कौन रोपण फसल है? चाय, मक्का, चना या इनमें से कोई नहीं। तो बच्चा चाय और कॉफ़ी ये दोनों रोपण फसल के अंतर्गत ही आती है, तो यहाँ पे चाय सही विकल्प है। छठा प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन रेशेदार फसल नहीं है? प्रश्न को ध्यान से पढ़ना है। कई बच्चे क्या करते हैं कि यहाँ पे नहीं को नहीं पढ़ते हैं, तो यहाँ पूछ रखा है कौन से रेशेदार फसल नहीं है? जूट, कॉफ़ी, मक्का या कपास। तो देखिए जूट से भी रस्सी बनाए जा सकते हैं, रेशे निकलते हैं, कपास से भी निकलते हैं, लेकिन कॉफ़ी और मक्का ये दोनों जो है वो रेशेदार फसल नहीं है। तो इसमें बी और सी दोनों होगा, है ना। ये कॉफ़ी तो पेय है और मक्का यहाँ पे बात, यहाँ पे मक्का की बात करें तो ये खरीफ फसल है, मक्का, धान, है ना। निम्नलिखित में से क्या औद्योगिक अवस्थापना का प्रमुख कारक नहीं है? पूंजी, बाजार, ऊर्जा या जनसंख्या घनत्व। तो बच्चों पूंजी, बाजार, ऊर्जा ये तीनों यहाँ पे प्रमुख कारक हैं, लेकिन जनसंख्या घनत्व यहाँ पे प्रमुख कारक नहीं है। निम्नलिखित में से क्या द्वितीय क्रियाकलाप से संबंधित नहीं है? इस्पात प्रगलन, मछली पकड़ना, टोकरी बुनना या इनमें से कोई नहीं। तो बच्चों यहाँ पे इस्पात प्रगलन और टोकरी बुनना इन दोनों में निर्माण हो रहा है, लेकिन मछली पकड़ना ये विनिर्माण से संबंधित नहीं है, ये प्राथमिक क्रियाओं से संबंधित है। तो मत्स्य पालन, मछली पकड़ना ये प्राथमिक क्रियाएं के अंतर्गत आती है। इसे हम लोग आखेटक भी बोल सकते हैं ना, आखेटक ये भी प्राथमिक क्रियाओं के अंतर्गत आती है। नौवां प्रश्न है, किसे जंग का कटोरा के नाम से पुकारा जाता है? पीटर्सबर्ग, लंदन, भारत या इनमें से कोई नहीं। क्या होगा सही उत्तर? तो बच्चों यहाँ पे सही उत्तर है पिट्सबर्ग। पिट्सबर्ग को जंग का कटोरा के नाम से भी जाना जाता है। दसवां प्रश्न है, निम्नलिखित में से क्या कृषि आधारित उद्योग है? बताइएगा बच्चा, लाख उद्योग, कागज उद्योग, ऊनी वस्त्र उद्योग या फिर रबड़ उद्योग। कृषि आधारित उद्योग क्या हुआ? जिसमें कच्चे माल की प्राप्ति कृषि क्षेत्रों से होती है और डायरेक्ट वहाँ पे हम लोग उसको क्या करते हैं, निर्माण करके निर्यात करते हैं। तो देखिए यहाँ पे जो रबड़ उद्योग है वो कृषि आधारित उद्योग होता है। ग्यारहवां प्रश्न, निम्नलिखित में क्या पशु आधारित उद्योग से प्राप्त उत्पाद है? इन चारों में से कौन सा ऐसा उत्पाद है जो हमें पशुओं से प्राप्त होता है? कागज, लाह, इस्पात या ऊन। तो कागज पेड़ पौधों से है ना, लाह इस्पात, ये तीनों नहीं होगा, लेकिन ऊन, भेड़ से, बकरी से, ये सभी जानवर हैं, तो ये जानवर या फिर पशु आधारित उद्योग से प्राप्त उत्पाद है। परिवहन का कौन सा मार्ग सबसे सस्ता है? रेल मार्ग, जल मार्ग, वायु मार्ग या इनमें से कोई नहीं? बच्चों यहाँ पे ध्यान रखना है कि जो जल मार्ग है वो परिवहन का सबसे सस्ता साधन है। कौन सा है? रेल मार्ग। और सबसे महंगा पूछा जाए तो वायु मार्ग है। सबसे महंगा और सबसे तीव्र है ना, सबसे तीव्रतम, सबसे तेज गति से परिवहन हो रहा है तो वायु मार्ग में है ना। बहुत ही महंगे दवाइयाँ या फिर बहुत महंगे महंगे सामान को और बहुत जल्दी पहुंचाना है तो हम वायु यान का या फिर वायु मार्ग का उपयोग करेंगे। और यदि हमें भारी भारी सामान ढोना है और समय ज़्यादा, हमें समय की परवाह नहीं करनी, समय इसमें ज़्यादा लगेगा, तो जल मार्ग। तेरह, राइन जलमार्ग जोड़ती है इंग्लैंड को जर्मनी से, इटली को स्पेन से, जर्मनी को नीदरलैंड से या इनमें से कोई नहीं। तो बच्चों यहाँ पे रही राइट आंसर है जर्मनी को नीदरलैंड से। राइन जलमार्ग जर्मनी को नीदरलैंड से जोड़ती है। अगला प्रश्न है, स्वेज नहर जोड़ती है। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है बच्चा, कई बार यह क्वेश्चन एग्जाम में आता है। मैंने आप सभी के लिए यूनिक यूनिक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन छांट कर लाया हूँ बच्चा, तो आप इसे ज़रूर देखिए बच्चा और इसे याद जरूर रखिए। अटलांटिक महासागर को प्रशांत महासागर से, भूमध्य सागर को लाल महासागर से, भूमध्य सागर को हिंद महासागर से, इनमें से कोई नहीं। तो बच्चों स्वेज नहर भूमध्य सागर को लाल सागर से जोड़ती है। यहाँ पे बी विकल्प बिल्कुल सही उत्तर है। पनामा नहर जोड़ती है पनामा को, यहाँ पे पनामा शहर का नाम है और किसके जोड़ती है तो पनामा से कोलोन को जोड़ती है। ए विकल्प सही है। बच्चों याद रखना है पनामा नहर किन दो महासागर को जोड़ती है, तो यहाँ पे याद रखिएगा कि अटलांटिक महासागर को प्रशांत महासागर से जोड़ती है। अंतिम प्रश्न है, लंबी दूरी तक भारी सामान ढोने के लिए कौन सा सबसे सस्ता परिवहन साधन है? रेल परिवहन, जल परिवहन, वायु परिवहन या इनमें से कोई नहीं। प्यारे बच्चों ये प्रश्न आप सभी के लिए होमवर्क है। देखते हैं कितने बच्चे एकदम डेडिकेटेड पढ़ाई कर रहे हैं, वे सभी इसका उत्तर कमेंट में ज़रूर लिखेंगे और वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा। धन्यवाद बच्चा।